हेलो एवरीवन, एक बार फिर से आप सभी का स्वागत है CEP Classes के अंदर। और मैं आपको बता दूं, आज का वीडियो स्पेशली बनाया जा रहा है second semester के स्टूडेंट्स के लिए, बिकॉज उनके एग्जाम्स अब करीब हैं। अब उनके सामने एक बहुत बड़ा सवाल ये है, क्या उनके Internal Assessment कंडक्ट करवाए जाएंगे? अगर हाँ तो कैसे और कब होंगे? इन सभी सवालों का जवाब आज के वीडियो में आपको देने वाला हूं। तो अगर आप सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा चैनल, अगर आप पहली बार आए हैं इस, अ, चैनल पर, और बेल का नोटिफिकेशन ज़रूर प्रेस कर देना ताकि आपको लेटेस्ट नोटिफिकेशन मिलते रहें, ठीक है। और इंस्टा TELEGRAM पर भी मैं अवेलेबल हूँ, वहाँ मुझे ज्वाइन कर सकते हैं आप। देखो यार, first semester में जब आप सब लोगों ने NEP के हिसाब से एडमिशन लिया था तो नई एजुकेशन पॉलिसी में sol के अंदर भी असाइनमेंट्स बनाने कंपलसरी कर दिए गए थे। अब first semester क्योंकि थोड़ा सा लेट शुरू हुआ था, चीज़ें सारी की सारी लेट चली, स्टडी मटेरियल लेट मिला, तो आप सब जानते हैं first semester का जो Internal Assessment हुआ था वो online मोड पर हुआ था और वो mcq बेस्ड हुआ था, है ना। और हम सब ने, अ, दिया था, आप सभी स्टूडेंट्स ने वो ऑनलाइन एग्जाम दिया भी था और, अ, एक बार नहीं बल्कि दूसरी बार भी SOL ने मौका दिया था जिन बच्चों को टेक्निकल इश्यूज आया था या जिन बच्चों का एब्सेंट था नहीं दे पाए थे। अब एक बहुत बड़ा सवाल आप सबके सामने ये आ गया है कि भाई second semester में भी Internal Assessment होंगे। देखो एक बात आप समझ लीजिए, second semester में भी आपको असाइनमेंट्स कह लो उसको या Internal Assessment कह लीजिए, वो ज़रूर ज़रूर होंगे, क्योंकि नई एजुकेशन पॉलिसी के हिसाब से Internal Assessment या assignment सबमिट करवाना कंपलसरी है। अब दूसरा सवाल आपके दिमाग में ये आएगा कि आखिर यार ये Internal Assessment आपसे लिए कब जाएंगे। देखो टेंटेटिव डेट शीट की बात करूं तो जुलाई के सेकेंड वीक, वीक में आपके एग्जाम्स हैं second semester के। तो आप ये मान के चलिए ये जो असाइनमेंट्स हैं आपके या जिनको आप Internal Assessment कहते हैं, हो सकता है एग्जाम से पहले लिए जाएं। वैसे कायदे से तो आपके एग्जाम से पहले आपसे Internal Assessment करवाया जाना चाहिए, ठीक है, बट ये भी हो सकता है कि वो आपसे एग्जाम के बाद लिए जाएं। मैं अभी इस बारे में कोई कमेंट नहीं कर सकता हूँ कि कब आपके Internal Assessment होंगे, बट हाँ होंगे ज़रूर, ये गारंटी है। अब दूसरा एक सवाल है, online मोड पर होंगे या ऑफलाइन मोड पर होंगे? देखो यार, first semester में तो online मोड पर आपके Internal Assessment हो गए थे, बट इस बार का कोई अंदाज़ा नहीं है किसी को भी। क्या पता जैसा सिस्टम first semester में चलाया था Internal Assessment के लिए आपका, वैसा ही सेम सिस्टम sol आपके second semester में भी आपसे एग्जाम ले ले Internal Assessment का, ठीक है। क्या अगर वो online मोड पर हुआ, क्या वो डिस्क्रिप्टिव मोड पर होगा, क्या वो mcq मोड पर होगा, इसके बारे में भी कोई जानकारी नहीं है, क्योंकि नई एजुकेशन पॉलिसी में ये तो मेंशन किया गया है कि बच्चों से असाइनमेंट्स करवाने हैं। देखो हो सकता है आपके पास असाइनमेंट्स के बारे में न्यूज़ आनी शुरू हो जाए कुछ दिनों में कि भाई आप सबको असाइनमेंट्स, अ, लिख कर रिटर्न में सबमिट करवाने हैं SOL के ऑफिस में, या बिल्कुल डिट्टो वैसा ही प्रोसीजर फॉलो करे SOL जैसा कि उन्होंने first semester में फॉलो किया था। और मेरे ख्याल से वो ज़्यादा बेटर सिस्टम था बजाय इसके कि आप सबको बोलें जी ये क्वेश्चन है ये आप लिख के भेजो, है ना। तो मेरे हिसाब से तो online मोड पर ही mcq बेस्ड पेपर जैसे sol ने पहले करवाया था बिल्कुल वैसे ही करवाया जाएगा। एंड उम्मीद ये भी है कि इस बार शायद प्रॉब्लम्स कम आएंगी, बिकॉज अब sol को एक्सपीरियंस हो गया कि किस तरीके से online मोड पर mcq बेस्ड एग्जाम आप लोगों का करवाया जाएगा। तो ऑनलाइन ऑफलाइन किस मोड पर होंगे, कब होंगे, इस बारे में अभी तक वैसे कोई अपडेट नहीं है, बट हाँ एक बात ज़रूर है कि एग्जाम से कुछ दिन पहले कंडक्ट करवाने जाने की पूरी पूरी उम्मीद है, ताकि sol अपना फिर एग्जाम पे पूरा की पूरा फोकस कर पाए।